2014 के बाद देश को एक मजबूत प्रधान मंत्री मिले जिनकी वज़े से आज भारत विश्व गुरू बनने की देलीस पर है ने कब होगे ही कब हो यह भारत की देश नीती की ही ताकत है कि आज अमेरीका भी भारत के साथ मजबूत रिश़्टे चाहता है और रश्या भी भारत का पक्का दोस्त है यूक्रेन यूद के बाद से कई देशों के प्रतनिदी भारदोरे पर आए हैं और भारत ने इन देशों के साथ भी पाच्चीत जारी रखी है और रश्या के साथ भी संपर्क बना कर रखा है मालदीब गया हमारे हाथ से, सिरलंका गया, नेपाल गया, बंगलादेश कोई खास नहीं है, बैलेंस बना के चल ला है, यह हमारा हंडेट परसेंट दुस्मन था, यहां तालिबान आ चुगा है, चाइना से तो हमारी दुस्मनी है, चाइना भुटान, दोनों, भुटान के व यहता हिं को बैलेंस करने के चकर में एरान से भी हाथ दो रहा है, इरान अफे रहां है, यह लों बताहिए हम लोगों कहाँ दे काहां गिया हुह से, इस सज्जन को क्या तकलिब है भई? कि यहां तकलिब है इनको हम लोग मीडिया मीडिया इस बात पर लगी है ना कि हम लोग मीडिया हम लोग क्या कर रहे हैं देखिए जया संकर साब बहुत अच्छे पुधन विदेश मंतरी हैं लेकिन आप देखिए एसिया में क्या हो रहा है हमारा चाइना हमें न एक किसी सड़क बना लिया यहां तीबत खुद है यह है मैं अनमार में तख्ता पलट कर दिया आंग संग सूख चली गए जेल में सेना पर मुखा गया यहां से जोड़ दिया किसको काक्स बाजार बंदरगा को जोड़ दिया उसे हम लोग घीर चुके हैं आपको क्या लगता है मुझे भी वही लगता है बाकी चाइना के मेटल पर दिखते हैं नम मौय मौय हो जाते हैं हम लोग की बीडेश नीटी सबसे सही काम करती है पाकिस्तान को लेके बाकी चाइना के मेटल पर दिखते हैं नम मौय मौय हो जाते हैं लवने न भूज्यम This is India's moment Music अनन्द ने जी में समझ गया समझ गया समझ गया मारू, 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 पेको!